हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब के चैनल में। मेरा नाम है रोहन और आप देख रहे हैं technicalhabit. तो आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि मोटोरोला के g34 में आप एप्लीकेशन को हाइड कैसे कर सकते हैं। यहाँ पे मैं सबसे पहले चलता हूँ सेटिंग्स में, और सेटिंग्स में जाने के बाद सबसे पहले मैं आप लोगों को दिखा देना चाहता हूँ, यहाँ पे कहीं भी कोई भी ऑप्शन आपको नहीं मिलता है जिससे आप ऐप को हाइड कर सकें। तो यहाँ पे आप नीचे आएंगे, नीचे आने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं कि कहीं भी कोई ऑप्शन यहाँ पे आपको नहीं मिल रहा है। सबसे पहले मैं आपको लेकर चलता हूँ यहाँ पे हूँ एक बार, तो यहाँ पे प्राइवेसी में देख लेता हूँ कहाँ है। ये देखिए सिक्योरिटी एंड प्राइवेसी, यहाँ पे भी मैं जाता हूँ तो यहाँ पे भी मुझे app hide का ऑप्शन नहीं मिलता है और ऐप लॉक का भी ऑप्शन यहाँ पे मुझे नहीं मिलता है। फिर मैं ऐप्स में जाता हूँ, ऐप्स में भी कोई भी ऑप्शन यहाँ पे अब मैं मतलब कि ऐप्स में भी कोई भी ऑप्शन यहाँ पे नहीं मिलता है। अब आप सेटिंग्स में देख लिए होंगे आपको कोई भी ऑप्शन नहीं मिल रहा होगा जिससे आप ऐप को हाइड कर सकें। तो यहाँ पे आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि ऐप को हाइड आप कैसे कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले जाना है आपको प्ले स्टोर पे। सबसे पहले मैं आप लोगों को बता देना चाहता हूँ, यहाँ से जो भी एप्लीकेशन आप डाउनलोड करते हैं इससे आपको कोई भी दिक्कत नहीं होता है। हाँ, अगर आप क्रोम ब्राउज़र से कोई भी एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हैं, यहाँ पे क्रोम ब्राउज़र से कोई एप्लीकेशन आप डाउनलोड करते हैं तो इससे प्रॉब्लम हो सकता है, लेकिन ये प्ले स्टोर से अगर आप एप्लीकेशन डाउनलोड करते हैं तो इससे आपको फ़ोन में कोई भी दिक्कत नहीं होगा। तो सबसे पहले मैं आप लोग को बता देना चाहता हूँ कि यहाँ पे प्ले स्टोर ओपन करिएगा और प्ले स्टोर में क्या सर्च करिएगा वो मैं आप लोगों को बता देना चाहता हूँ। यहाँ पे मैं दो यहाँ पे सेटिंग्स बताऊँगा। पहला मैं सेटिंग्स आप लोगों के सामने दिखा रहा हूँ और दूसरा सेटिंग्स में आपको ऐप्स का ज़रूरत नहीं पड़ेगा, लेकिन वो जो सेटिंग्स है बहुत लोगों को पसंद आने वाला नहीं है। तो सबसे पहले आपको माइक्रोसॉफ्ट लॉन्चर सेलेक्ट करना है और यहाँ पे इंस्टॉल पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे माइक्रोसॉफ्ट लॉन्चर सर्च करिएगा, सर्च करने के बाद इसको आप डाउनलोड कर लीजिएगा। तो यहाँ पे जब तक डाउनलोड होता है तब तक आप चैनल पर नए चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिए और comment पे एप्लीकेशन जो है हम लोग का इंस्टॉलिंग होने लगा। और इस वीडियो को देखने के बाद आपको कोई दूसरा वीडियो देखने का कोई ज़रूरत नहीं पड़ने वाला है। इस वीडियो यहाँ पे देखिए माइक्रोसॉफ्ट लॉन्चर जब तक डाउनलोड नहीं होता है, इंस्टॉल नहीं होता है, तब तक आपको इसी पेज पे रहना है। और जैसे ही ये हो जाता है आपको अब क्या करना है, ये होम बटन पे क्लिक करना है तीन बार। ये होम जो बटन है इस पर तीन बार क्लिक करना है आपको। और उसके बाद से आप आ जाएंगे ऐप से बाहर और यहाँ पे फिर आपको इस पर क्लिक कर देना है माइक्रोसॉफ्ट लॉन्चर पे। तो माइक्रोसॉफ्ट लॉन्चर पे क्लिक करेंगे और माइक्रोसॉफ्ट लॉन्चर पे क्लिक करने के बाद गेट स्टार्ट पे आपको क्लिक कर देना है। और यहाँ पे हम लोग को लॉन्चर को आ, यहाँ पे बोला जा रहा है कि आप यहाँ पे लोकेशन का परमिशन दे सकते हैं, आप चाहें तो दे सकते हैं या फिर मैं don't allow पे क्लिक कर देता हूँ। और यहाँ पे लिखा हुआ है allow Microsoft launcher to send you notification, allow कर देते हैं। और allow Microsoft launcher to access photo and video in this device, allow कर देते हैं। और फिर यहाँ पे लेटर पे क्लिक करके यहाँ पे करंट वॉलपेपर जो है हमारा इसी पे सेलेक्ट रहने देंगे और कंटिन्यू पे मैं क्लिक कर दूंगा। तो यहाँ पे जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करेंगे, नीचे देखिए स्किप का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करिएगा। स्किप पे क्लिक करने के बाद not now पे क्लिक कर दीजिएगा। और not not now पे जैसे ही आप क्लिक कर देते हैं, ये माइक्रोसॉफ्ट लॉन्चर आपको खुल करके आ जाएगा।
देखिए यहाँ पे कंटिन्यू नीचे लिखा हुआ है, इस पर क्लिक कर दीजिएगा और यहाँ पे लिखा है you are all set, let's go पे क्लिक कर दीजिएगा। यहाँ पे कुछ ऐसा ऑप्शन आएगा your phone your your look, यहाँ पे सेट एज डिफ़ॉल्ट पे क्लिक कर दीजिएगा और यहाँ पे आपको क्या सेलेक्ट कर लेना है, माइक्रोसॉफ्ट लॉन्चर। अब देखिए कुछ लोगों को ये अगर लॉन्चर पसंद नहीं आता है, इस तरह app hide नहीं करना चाहते हैं, तो सबसे पहले मैं आप लोगों को बता देना चाहता हूँ कि इस वीडियो को आप लास्ट तक देखिए। यहाँ पर मैं आप लोगों को बता दूंगा कि आप फ़ोन को आप पहले जैसे भी कैसे कर सकते हैं और app hide को कैसे हटा सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे बोला जा रहा है जिस तरह करने के लिए उस तरह कर लेना है। और फिर ये देखिए ये जो ऑप्शन आ रही है आपको अगर नहीं चाहिए तो ग्लैंस पे आपको क्लिक कर देना है। ग्लैंस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे एक सेटिंग्स का ऑप्शन आएगा, इस पर क्लिक कर देना है और इसको आपको बंद कर देना है। अब देखिए ये जो राइट सॉरी यहाँ पे लेफ्ट साइड में अब ये नहीं जाएगा, ये देखिए लेफ्ट लेफ्ट साइड में नहीं जाएगा। अब देखिए यहाँ पे कुछ ऐसे भी यहाँ पे यहाँ पे मैं यहाँ पे रिमूव कर लेता हूँ। ये देखिए इसको रिमूव करने का ऑप्शन आया, इसको मैं रिमूव कर देता हूँ, रिमूव हो गया। इसको भी मैं रिमूव कर देता हूँ, यहाँ पे मैं रिमूव पे क्लिक करूँगा, इसको दबा करके रखना है। दबा करके रखने के बाद ये रिमूव का ऑप्शन आएगा, हटा दीजिएगा। आप जिसको जिसको हटाना चाहें उसको उसको हटा सकते हैं। अब कुछ लोगों के दिमाग में ये आ रहा होगा कि यहाँ पे ये माइक्रोसॉफ्ट लॉन्चर को जैसे ही मैं यहाँ पे कर लिया, माइक्रोसॉफ्ट लॉन्चर को अगर मैं डिलीट कर देता हूँ तो ये क्या होगा कि ये मेरा जो है फ़ोन पहले जैसा हो जाएगा। तो सबसे पहले मैं आप लोगों को बता देता हूँ, यहाँ पे जैसे ही माइक्रोसॉफ्ट लॉन्चर को आप सेलेक्ट कर लेंगे, यहाँ पे आपको माइक्रोसॉफ्ट लॉन्चर कहीं दिखाई ही नहीं देगा। यहाँ पे ऐप लिस्ट में आपको माइक्रोसॉफ्ट लॉन्चर दिखाई नहीं देगा। तो मैं आप लोगों को बता देता हूँ कि आपको माइक्रोसॉफ्ट लॉन्चर को डिलीट करना हो या फिर ये कह लीजिए कि आपको ये वाला सेटिंग नहीं करना है, तो आप प्ले स्टोर से जा करके माइक्रोसॉफ्ट लॉन्चर सर्च करेंगे तो यहाँ से आप अनइंस्टॉल कर सकते हैं। यहाँ से देखिए अनइंस्टॉल का ऑप्शन है, यहाँ से आप अनइंस्टॉल कर देंगे, आपका जो फ़ोन है वो पहले जैसा हो जाएगा। अब यहाँ पे जो app hide का ऑप्शन है वो मैं आप लोग को बता देता हूँ, वीडियो बड़ा हो रहा है। तो यहाँ पे देखिए जैसे ही आप ऐप लिस्ट ओपन करेंगे, यहाँ से ऐप लिस्ट ओपन करेंगे जैसे ही, तो यहाँ पे देखिए यहाँ पे थ्री लाइन दिखाई दे रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है। थ्री लाइन पे क्लिक करना है, ये देखिए हिडन ऐप का ऑप्शन आ गया। हिडन ऐप के ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है और यहाँ पे मैं एक स्क्रीनशॉट ले लेता हूँ और यहाँ पे देखिए हाइड ऐप्स का ऑप्शन आ गया है, यहाँ पे हाइड ऐप पे मैं क्लिक करता हूँ। आपको स्क्रीनशॉट नहीं लेना है, मैं अपने थंबनेल के लिए स्क्रीनशॉट लिया हूँ। तो यहाँ पे हिडन ऐप पे जैसे मैं हाइड ऐप पे क्लिक किया, यहाँ पे देखिए सारे ऐप आपको खुल करके आ जाएंगे। तो यहाँ पे मैं दो एप्लीकेशन आपको यहाँ पे हाइड करके दिखा देता हूँ। यहाँ पे कैलकुलेटर और कैलेंडर को हाइड कर देता हूँ और डन पे मैं क्लिक कर देता हूँ। ये देखिए दोनों ऐप जो है वो हाइड तो हो चुके हैं, लेकिन इसमें पासवर्ड नहीं लगा है। अब पासवर्ड लगाने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, ये जो सेटिंग है इस पर क्लिक करना है और यहाँ पर सेट पासवर्ड पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप सेट पासवर्ड पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर स्किप वाले ऑप्शन पर क्लिक करके यहाँ पर अपना एक पासवर्ड लगा लेना है। तो यहाँ पे वन फोर सेवन एट मैं लगा देता हूँ, वन फोर सेवन एट मैं पासवर्ड लगा दिया। पासवर्ड जो है हम लोग का हो चुका है। अब देखिए यहाँ पे हमसे पासवर्ड पूछा जा रहा है वन फोर सेवन एट। अब देखिए यहाँ पे मेरा दो एप्लीकेशन जो है वो हाइड है, इन दोनों में एक ही पासवर्ड लगा है जो कि है वन फोर सेवन एट। फिर मैं हाइड एप्लीकेशन पे जा करके और भी एप्लीकेशन को हाइड यहाँ पे मैं कर सकता हूँ। अब ये हाइड एप्लीकेशन यहाँ पे आपको दिखाई नहीं देगा।
ये जो हाइड एप्लीकेशन है यहाँ पे अब आपको दिखाई नहीं देगा। अब इसको देखने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा वो मैं आप लोगों को बता देता हूँ। यहाँ पे मैं कैमरा ओपन कर चुका हूँ और यहाँ पे ये जो दो फिंगर है इसको नीचे की तरफ आपको डाउन करना है, मतलब तीन फिंगर से स्क्रीनशॉट होता है, दो फिंगर से आप ऐसे नीचे की तरफ करेंगे तो आपका जो app hide है वो आपको दिखाई देने लगेगा और उसको आप ओपन कर पाएंगे। तो यहाँ पर मैं होम स्क्रीन पर यहाँ से नीचे की तरफ दो फिंगर से मैं करूँगा, यहाँ पर खाली जगह पे, तो यहाँ पे मैं दो फिंगर से नीचे की तरफ करूँगा तो मेरा app hide आने लगेगा। तो यहाँ पे मैं दो फिंगर से नीचे की तरफ किया, फिर मेरा देखिए हिडन ऐप का पासवर्ड आ रहा है, वो मैं डाल देता हूँ और डालने के बाद जो है मेरा ऐप जो जो हाइड है वो यहाँ पे अब दिख रहा है, इसको मैं यहाँ से ओपन कर सकता हूँ। यहाँ से मैं ओपन कर सकता हूँ। फिर मैं बैक आऊँगा, फिर मुझसे पासवर्ड मांगने लगेगा। और मैं आप लोग को बता देना चाहता हूँ यहाँ पे क्लॉक होता है हम लोग का मोटोरोला फ़ोन में, तो यहाँ पे दबा करके रखना है, ऐड विजिट पे जाना है और ये जो है माइक्रोसॉफ्ट लॉन्चर लगाने की वजह से हट जाता है, तो इसको आप चाहें तो यहाँ पे फिर से ला सकते हैं। तो यहाँ पे मैं क्रिएट पे क्लिक कर दिया, क्रिएट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे मैं कोई भी सेलेक्ट कर लेता हूँ, ये वाला सेलेक्ट कर लेता हूँ। अब ये देखिए मेरा जो मोटोरोला का क्लॉक है वो भी लग चुका है यहाँ पे। अब मैं आप लोगों को बता देना चाहता हूँ, अब ये जो माइक्रोसॉफ्ट लॉन्चर है इसको डिलीट करने के लिए आपको प्ले स्टोर पर जाना पड़ेगा। दूसरा जो सेटिंग है, दूसरा सेटिंग आपको क्या होता है, मतलब कि अगर आप app hide करना है, व्हाट्सएप को हाइड करना है, तो व्हाट्सएप को जैसे ही आप हाइड पे क्लिक करेंगे इसका एक डुप्लीकेट एप्लीकेशन बन करके इस वाले एप्लीकेशन में चला जाएगा। सिक्योर फोल्डर नाम का ये जो एप्लीकेशन है ना, इसमें चला जाएगा। इसमें आपको कंटिन्यू पे क्लिक करना है, एक लॉक डालना है और लॉक डालने के बाद जैसे ही आप व्हाट्सएप को हाइड करेंगे वहाँ पर बोलेगा सिक्योर फोल्डर पर ऐप को मतलब सेलेक्ट करने के लिए। जैसे ही आप ऐप को सेलेक्ट करेंगे, व्हाट्सएप सेलेक्ट करेंगे तो ये तो व्हाट्सएप आपका रहेगा, एक क्लोन बन जाएगा इसमें जो कि है यहाँ पे एक क्लोन बन जाएगा आपका। और वहाँ पे क्या होगा कि आपका एक डुप्लीकेट व्हाट्सएप बन करके यहाँ पे चला जाएगा और app hide नहीं होगा। तो दूसरा सेटिंग यहाँ पे आपको मिल जाएगा सिक्योर फोल्डर में। इसीलिए मैं कह रहा था कि ये दूसरा जो सेटिंग है बहुत से कम लोगों को पसंद आने वाला है। ये जो मैं सेटिंग बताया माइक्रोसॉफ्ट लॉन्चर वाला, ये बहुत सारे लोगों को पसंद आएगा। और जिनके जिनके पास मोटोरोला का जी चौंतीस या मोटोरोला का फ़ोन है उनको इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा, जिससे उन लोगों को भी दिक्कत ना हो app hide करने में। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय, जय हिंद।